स्टूडेंट, इस वीडियो में हम लोग स्टोरी से अंग्रेजी को सीखेंगे। बेसिकली जो सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर होता है, मैं आपको इस स्टोरी के माध्यम से समझाता जाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसका जो स्टोरी है ना, इसका टाइटल है a puzzle in Akbar's court, मतलब अकबर के दरबार में एक पहेली। अब यहाँ पे इस मीनिंग को या फिर कह, कह सकते हैं कि जो इंग्लिश का ये जो टर्म है पजल, इसको आप याद रखिएगा। पजल का मतलब होता है एक ऐसा क्वेश्चन या एक ऐसा गेम जिसे सोल्व करना बहुत ही डिफ़िकल्ट हो, तो उसको हम पजल कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो लिखा हुआ है, one day King Akbar asked a question in his court. तो यहाँ पे जो वन डे है ना, ये एक एडवर्ब ऑफ टाइम है, क्योंकि ये समय को बता रहा है। और एडवर्ब ऑफ टाइम का प्रयोग हम सेंटेंस के अक्सर शुरुआत में करते हैं और उसके बाद कॉमा को लगाते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे, कह रहा है कि वन डे मतलब एक दिन जो राजा अकबर थे उन्होंने एक प्रश्न पूछा अपने कोर्ट में, मतलब अपने दरबार में। और ये जो सेंटेंस है ये पास्ट इंडेफिनिट है, जिसे आप simple past tense भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट के बाद वर्ब की दूसरी फॉर्म प्रयोग हुई है। आगे लिखा हुआ है that left everyone in the court room puzzled. अब यहाँ पे समझिएगा, जो ये डैट आया है ना, ये एक रिलेटिव प्रोनाउन है, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है कि जो डैट मतलब डैट ये आया है कोर्ट के लिए, तो जो कोर्ट में जो क्वेश्चन किया गया उसने सबको लेफ्ट कर दिया, मतलब सबको अचंभित कर दिया, छोड़ दिया। Everyone in the court room puzzled, मतलब जैसे ही क्वेश्चन पूछा गया, अकबर ने क्वेश्चन पूछा, तो कोर्ट रूम में जितने सारे मेंबर्स थे सभी के सभी पजल्ड हो गए, मतलब हैरान हो गए, ठीक है। आगे लिखा हुआ है as they all tried to figure out. अब यहाँ पे एक फ्रेजल वर्ब है फिगर आउट। फिगर आउट का मतलब है टू सोल्व आउट या फिर टू हेल्प आउट। जब कोई भी प्रॉब्लम को हम सोल्व करते हैं या फिर हम उस प्रॉब्लम को अनुमान लगाते हैं कि ये प्रॉब्लम कैसे सोल्व होगा, तो उसे हम कहते हैं फिगर आउट करना। तो कह रहा है कि जैसे ही जो लोग थे ना मेंबर्स, उन्हीं के लिए यहाँ पे आया है दे। तो कहता है एज दे ऑल, मतलब जैसे ही वे लोग जो सभी के सभी थे, उन्होंने कोशिश किया फिगर आउट करने के लिए, इस पहेली को सोल्व करने के लिए। और किस चीज़ को, तो figure out the answer, answer का पता लगाने के लिए सभी ने कोशिश किया।
बीरबल वाक्ड इन। अब यहाँ पे याद रखिएगा ये जो वाक है ना और उसके बाद प्रीपोजिशन इन लगा हुआ है, तो वाक इन ये क्या बन गया, एक फ्रेज बन गया। वाक्ड इन, इसका मतलब हुआ कि बीरबल अंदर चलकर आया, मतलब कोर्ट रूम में बीरबल इंटर किया। अगर ये रहता वाक्ड आउट, इस तब होता कि बीरबल कोर्ट रूम से बाहर गए, ठीक है। तो ऐसे समझिएगा इन और आउट का यहाँ पे खेल है। तो कह रहा है Birbal walked in and asked, मतलब बीरबल अंदर आए और पूछे व्हाट द मैटर वाज, मतलब क्या, क्या मैटर है, क्या प्रॉब्लम है, क्या समस्या था, ये पूछा गया बीरबल के द्वारा। They repeated the question to him. अब यहाँ पे दे किन के लिए आया है, जो कोर्ट रूम में बहुत सारे जो मेंबर थे उनके लिए। उन्होंने रिपीट किया द क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन को उन्होंने रिपीट किया। अब यहाँ पे क्वेश्चन के पहले द क्यों आया है, तो आपने आर्टिकल में पढ़ा होगा, क्योंकि इस क्वेश्चन का डिस्कशन पहले हो चुका है। तो जब हम उसी क्वेश्चन को दोबारा से बात कर रहे हैं, इसीलिए कोई ख़ास क्वेश्चन है, इसीलिए हमने आर्टिकल द का प्रयोग किया है। तो कह रहा है they repeated the question to him, मतलब बीरबल के सामने क्वेश्चन को रिपीट किया गया, क्वेश्चन को कहा गया। कह रहा है द क्वेश्चन वाज, क्वेश्चन क्या था, how many crows are there in the city. अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है ना, जो पहेली है, जो पजल है, वो क्वेश्चन अकबर के द्वारा पूछा गया था कि इस शहर में कितने कौवे हैं। कौवे जानते होंगे ना, जो क्रो होता है। तो वही क्वेश्चन पूछा गया था कि हाउ मेनी क्रोज, कितने कौवे are there in the city, मतलब ये शहर में कितने कौवे हैं, ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो यहाँ पे देखिए इंट्रोगेशन मार्क है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक इम्पॉर्टेंट जो वोकेबुलरी है उसको यहाँ पे डाला है। पजल का मतलब क्या है, तो पजल होता है कोई भी चीज़ जो डिफ़िकल्ट हो समझने के लिए, something that is difficult to understand, या फिर कोई गेम जो कि आप उसको बहुत ही ध्यान से सोचते हैं, बहुत ही ज़्यादा आप माथा पेची करते हैं उसके आंसर निकालने में, तो उसे हम पहेली कहते हैं, पजल कहते हैं। समझ में आया? अब आगे चलते हैं। तो अगला जो सेंटेंस है कहता है बीरबल इमीडिएटली स्माइल्ड। देखिए ये पास्ट में सारी बातें क्या हो रही है, पास्ट में हो रही है। यहाँ पे भी वर्ब की दूसरी फॉर्म प्रयोग की गई है, मतलब simple past tense है। तो कह रहा है कि बीरबल ने अचानक से मुस्कुराया। जब बीरबल के सामने ये प्रश्न आया तो बीरबल तुरंत क्या हो गए, मुस्कुराए। एंड बेंट अप, देखिए बेंट है जो गो का दूसरा रूप है, तो बेंट अप टू अकबर। अब यहाँ पे गो टू अकबर जो होता है ना, उसी का यहाँ पे बेंट अप टू अकबर किया गया है। तो वो कहाँ गए, अकबर की ओर गए, अकबर के पास गए।
ही, अब ही किसके लिए आया है, यही सब तो मैं आपको कहानी के माध्यम से समझाऊंगा। तो ही आया है, अभी अभी किसकी चर्चा हुआ है, बीरबल की। तो कह रहा है ही अनाउंस्ड द आंसर, बीरबल ने आंसर को अनाउंस्ड किया। अनाउंस का मतलब घोषणा करना, यहाँ पे होगा आंसर दिया। बीरबल ने आंसर बताया, क्या बताया, ही सेड, उसने कहा, देयर वर, मतलब वो बता रहे हैं, बीरबल बता रहे हैं कि there were twenty one thousand five hundred and twenty three crows in the city. Birbal के द्वारा जो रिप्लाई दिया गया उसमें बताया गया कि ट्वेंटी वन थाउजेंड मतलब इक्कीस हज़ार पाँच सौ ट्वेंटी थ्री तेईस कौवे हैं इस शहर में। समझ गए। अब यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ट्वेंटी वन थाउजेंड है ना लिखा हुआ, मतलब इक्कीस हज़ार। तो देखिए जब भी ऐसे लिखा जाता है ना एक पैकेज में, एक यूनिट के रूप में, एक मतलब कंप्लीट पैकेज के रूप में, तब हम यहाँ पे एस नहीं लगाते हैं थाउजेंड के बाद। देखिए लिखा हुआ ना तो ट्वेंटी वन थाउजेंड ही लिखा हुआ है, एस नहीं लगाया हुआ है। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे देखिए फाइव हंड्रेड है ना लिखा हुआ, लेकिन यहाँ पे देखिए ट्वेंटी थ्री क्रोज है ना। यहाँ पे क्या है कि ये जो क्रोज है ना, ये एक नाउन है और इस नाउन के लिए एक एडजेक्टिव बनकर आ गया। समझ में आया, इसलिए नाउन को प्लूरल किया गया है। समझ में आया ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है व्हेन आस्क्ड, जब पूछा गया how he knew the answer. अब देखिए ये न्यू जो है ना, नो का दूसरा रूप है, मतलब ये भी सिंपल पास्ट में सेंटेंस है। कहता है जब बीरबल से पूछा गया कि हाउ, कैसे, ही न्यू द आंसर, वो आंसर को कैसे जाने, कैसे पता लगाए, तो बीरबल ने रिप्लाइड, बीरबल रिप्लाइड, बीरबल ने रिप्लाई किया आस्क योर मेन। अब देखिए ये डायरेक्ट स्पीच में है, है ना, तभी तो ये लगा हुआ है इन्वर्टेड कॉमा, तो ये भी समझते चलना है। तो कह रहा आस्क योर मेन, बीरबल ने रिप्लाई किया कि अपने आदमियों से पूछिए, अपने आदमियों के कहिए, क्या कहिए, to count the numbers of crows. अगर आपको विश्वास नहीं है कि इस शहर में इतने कौवे जो मैंने बताए उतने नहीं है, तो आप अपने आदमियों को लगा दीजिए गिनने के लिए। तो वही बात लिखा हुआ है कि ask your men to count the number of crows. अब आगे बीरबल क्या जवाब देते हैं, इफ़ देयर आर मोर, अगर आप ज़्यादा हो जाता है कौवे तो इसका मतलब है then the relatives of the crows must be visiting. अगर कौवे इस शहर में ज़्यादा हो जाते हैं, जितना मैंने बताया उससे ज़्यादा हो जाते हैं, तो कहता है कि इसका मतलब है Then the relative of the crows, तो जो कौवे के जो रिलेटिव हैं, मतलब उसके जो परिवार वाले हैं, फूफा मौसा मौसी है ना, और जो परिवार नाना नानी जो भी उसके जो रिश्तेदार हैं, वो मस्ट बी विजिटिंग, वो ज़रूर से ज़रूर यहाँ पे विजिट करने आए होंगे। Them from nearby cities, कहता है बगल के जो शहर हैं ना, बगल के शहर, उससे कौवे ज़रूर यहाँ पे आए होंगे, तभी इनकी संख्या बढ़ सकती है। कहता है इफ़ देयर आर फ्यूअर, अगर कौवे की संख्या कम हो जाती है, then the crows from our city must be visiting their relatives. तो इसका मतलब है कि हमारे शहर के जो कौवे थे ना, वो ज़रूर से ज़रूर दूसरे शहर में अपने रिलेटिव के पास विजिटिंग करने गए हैं, दूसरे के पास विजिट करने गए हैं, अपने अपने रिलेटिव के पास, मतलब अपने संबंधियों और जो जो उनके परिवार वाले हैं उनके पास विजिटिंग करने के लिए गए हैं। Who live outside the city, अब ये किन की बात हो रही है, रिलेटिव के लिए हु आया है, ठीक है। Who which that जब भी आएगा ना तो बगल वाले नाउन या प्रोनाउन के लिए आएगा। तो कह रहा है कि who live outside the city, और ये रिलेटिव कहाँ रहते हैं, शहर के बाहर, तो वहीं पे घूमने के लिए गए होंगे। कहता है pleased with the answer Akbar presented Birbal with a ruby and pearl chain. अब यहाँ पे समझिएगा, कहता है प्लीज्ड, प्लीज्ड का मतलब है तो है खुश होना, तो प्लीज्ड विथ द आंसर मतलब आंसर से काफ़ी खुश हुए कौन, अकबर। तो अकबर ने प्रेजेंट कर दिया, प्रेजेंट का मतलब होता है गिफ्ट देना वर्ब के रूप में। तो यहाँ पे कह रहा है अकबर प्रेजेंटेड बीरबल, किसको गिफ्ट दिया गया, बीरबल को, विथ अ रूबी। रूबी आपको पता है ना, एक प्रकार का स्टोन होता है, हाँ, जो काफ़ी कीमती होता है, एंड पर्ल चेन, और एक पर्ल चेन जो था वो बीरबल को उपहार के रूप में दिया गया। ये भी देखिए पास्ट इंडेफिनिट टेंस में ही है। अब यहाँ पे इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है, तो इस कहानी से सीखने को ये मिलता है, देखिए ये जो क्वेश्चन था ना कि इस शहर में कितने कौवे हैं, ये एक पहेली ही तो था, मतलब इसे बताना कोई आसान काम नहीं था, लेकिन बीरबल ने अपनी चतुराई से बता दिया। तो अब यहाँ पे एक्सप्लेनेशन जो होता है ना आपका आंसर का, वो तगड़ा होना चाहिए। मतलब कहने का सीधा मतलब कि जब बीरबल से पूछा गया कि आप ये कैसे कह सकते हो कि इतने कौवे ही हैं, तो बीरबल ने ज़बरदस्त एक्सप्लेनेशन दिया कि अगर ज़्यादा हो जाए तो समझ लीजिए कि कौवे दूसरे शहर से आए हैं अपने परिवार वालों के पास, और अगर कम हो जाए तो समझिए कि हम इस शहर के कौवे अपने परिवार वालों के पास मिलने गए हैं।
तो वही चीज़ हमको यहाँ पे मिलता है कि एक्सप्लेनेशन जो होता है ना, आपके आंसर का जो एक्सप्लेन जो होता है वो ज़्यादा ज़रूरी होता है आपके आंसर से। सिर्फ आंसर ही देना ज़रूरी नहीं होता है। आपने तो आंसर दिया ठीक, लेकिन उसका आंसर को एक्सप्लेन करने का जो तरीका है वो अगर ज़बरदस्त होगा तो आंसर जस्टिफाइड होगा। ठीक है, देखिए ये क्वेश्चन मैंने पूछा था अपने टेलीग्राम चैनल पे, कल मैंने आपको बताया था सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट पहचानने के लिए। तो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन पूछा था टेल द ऑब्जेक्ट, मतलब आपको ऑब्जेक्ट बताना है। तो क्वेश्चन है डैट सितंबर मॉर्निंग। अब ये कह रहा है कि उस सितंबर की मॉर्निंग में, तो ये भी एडवर्ब ऑफ टाइम है, अभी मैंने आपको बताया। कह रहा है my friend Alpana recorded a short video to upload on Instagram. तो यहाँ पे देखिए बहुत कम ही 31% ही स्टूडेंट हैं जिसने सही आंसर किया है। तो आप वीडियो को पॉज करके बताइए, ऐसे तो आंसर पता ही लग गया होगा। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट बताना था, तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, वर्ब को पता लगाएंगे। तो वर्ब यहाँ पे रिकॉर्डेड है। अब इससे क्वेश्चन पूछेंगे व्हाट रिकॉर्डेड, क्या रिकॉर्ड किया गया, तो एक शॉर्ट वीडियो, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। मतलब जो जवाब मिलेगा व्हाट और हुम लगाकर, हुम लगाकर वर्ब से जवाब कर, क्वेश्चन करने पे जो आंसर मिलता है वही ऑब्जेक्ट होता है। मैंने आपको वहाँ पे ये बातें बताई थी। तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है ये शॉर्ट वीडियो है। ठीक है, तो आप आज तक इतना ही। Thanks for watching, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।